घटाने के चौथे स्तर में स्वागत है। आइए कुछ सवालों से शुरू करें। तो पहला सवाल है, तैंतीस हजार दो सौ बीस घटा तीन सौ निन्यानवे, तीन सौ निन्यानवे। जैसे हम पहले भी कर चुके हैं, तीसरे स्तर में हमने उधार लेना सीखा था। सबसे पहले हमें ऊपर की संख्या में दाएँ से शुरू करके सभी अंकों को देखना है और यह पक्का करना है कि वे नीचे की संख्या के अंकों से बड़े हों, क्योंकि आप केवल बड़ी संख्या से छोटी संख्या घटा सकते हैं। इसलिए ये देखकर पक्का करें कि ऊपर की सभी संख्याएँ बड़ी हों। पहली संख्या देखें, ये शून्य नौ से बड़ा नहीं है, तो शून्य को बड़ा करने के लिए हमें उधार लेना है। हम बाईं ओर यानी दहाई से एक उधार लेते हैं। दहाई से एक लेने का मतलब है दस लेना। सरल करने के लिए हम कहते हैं कि हम सिर्फ एक उधार ले रहे हैं। अगर आप दो से एक उधार लेकर इस शून्य को देते हैं तो शून्य का मान दस हो जाता है और इस दो से एक चला गया तो यहाँ एक रह जाता है। हमने दो से एक उधार लिया और इसे शून्य को दिया। असल में हमने दो से दस उधार लिए हैं क्योंकि दो दहाई की जगह है। मैं आपको मैं आपको चकराना नहीं चाहता। इसे ऐसे भी समझ सकते हैं कि हमने दो में से एक लिया और दस बनाने के लिए शून्य के सामने रख दिया। आगे चलते हैं। यहाँ पर एक है, एक भी नौ से छोटा है तो फिर उधार लेना होगा। इसलिए हम अगले दो से एक उधार लेते हैं। ये दो अब एक रह जाता है और ये एक अब होगा ग्यारह। तो अब हमारे पास दस है जो नौ से बड़ा है, अब ग्यारह इस नौ से बड़ा है, लेकिन एक तीन से बड़ा नहीं है, इसलिए फिर उधार लेना होगा। ये एक अच्छी समस्या है, मुझे आप सबको पहले ही इसके लिए तैयार करना चाहिए था। तो उधार लेने के लिए हम फिर से वही करेंगे, ये एक हो जाएगा ग्यारह और इस तीन से एक उधार लेंगे तो यहाँ दो बचेगा। लगता है हमारा काम हो गया। दस नौ से बड़ा है, ग्यारह नौ से बड़ा है, ग्यारह तीन से बड़ा है, दो के नीचे कुछ नहीं है, तीन के नीचे कुछ नहीं है। हम घटाने के लिए तैयार हैं। अब ये आसान है। दस घटा नौ है एक, ग्यारह घटा नौ है दो, ग्यारह घटा तीन, ग्यारह घटा तीन है आठ, दो घटा कुछ नहीं है दो, तीन घटा कुछ नहीं है तीन। हमें उत्तर मिला बत्तीस हजार आठ सौ इक्कीस। घटाने के साधारण तरीके से ये तरीका थोड़ा सा कठिन लगता है, क्योंकि आपको उधार लेना सीखना पड़ता है। मेरा उधार लेने का तरीका उस तरीके से अलग हो सकता है जो आपको स्कूल में सिखाया गया है। मैं सोचता हूँ ये तरीका शायद आसान है क्योंकि आप बार बार उधार लेने और घटाते रहने की बजाय सभी उधार एक साथ लेते हैं। हमने यहाँ भी यही किया और बताया कि शून्य नौ से छोटा है, एक उधार लेते हैं, शून्य दस हो जाता है क्योंकि हमने यहाँ से एक लिया, हमने एक इस दो से लिया और यहाँ दो हुआ एक। यदि हम कुछ और सवाल करें तो आप इस तरीके को और समझ सकते हैं। तो यदि मुझे पच्चीस हजार छह सौ तैंतीस में से पाँच सौ अठहत्तर घटाने हैं, वही अभ्यास बिल्कुल दाएँ से शुरू करके ये पक्का करना है कि ऊपर वाले सभी अंक उनके नीचे के अंकों से बड़े हों। अभी देखें तो तीन आठ से छोटा है, इसलिए एक उधार लेना होगा, तो ये तीन हो जाएगा तेरह। फिर इस तीन से उधार लें तो यहाँ दो बचेगा। हमने इस तीन से एक उधार लिया तो दो हो गया और एक को यहाँ रखा। तेरह अब आठ से बड़ा है लेकिन दो सात से छोटा है, इसलिए फिर उधार लेना होगा। ये दो हो जाएगा बारह और छह हो जाएगा पाँच। तेरह आठ से बड़ा है, बारह सात से बड़ा है, पाँच पाँच के बराबर है तो आप घटा सकते हैं, अ, क्योंकि पाँच घटा पाँच है शून्य। ऊपर वाली संख्याएँ नीचे वाली संख्याओं से बड़ी हैं। ये पाँच इस शून्य से बड़ा है और दो के नीचे कुछ नहीं है। अब हम घटा सकते हैं। तेरह घटा आठ है पाँच, बारह घटा सात है पाँच, पाँच घटा पाँच है शून्य, पाँच घटा कुछ नहीं है पाँच। दो को नीचे लाते हैं तो उत्तर है पच्चीस हजार पच्चीस हजार पचपन। अगला सवाल आपको कुछ और चकराएगा क्योंकि उधार लेना इतना आसान नहीं है। असल में आपको दो स्थानों से उधार लेना है। मान लो मुझे सैंतीस हजार सैंतीस हजार दो में से एक सौ एक सौ पचपन घटाना है। वही अभ्यास, यहाँ दो पाँच से कम है तो हमें उधार लेना होगा। ये दो हो जाएगा बारह। यहाँ तो शून्य है और शून्य से उधार नहीं ले सकते। कुछ लोग आपको शून्य से उधार लेना भी बताएँगे, मगर ये आपको चकरा सकता है क्योंकि आप शून्य से उधार नहीं ले सकते। तो शून्य से उधार लेने की बजाय हम आगे बढ़ेंगे, लेकिन वहाँ भी कुछ नहीं है। अब यहाँ सात को देखें। अब हम शून्य से एक उधार लेने की बजाय, जो कि मुश्किल है, इस पूरे 700 से एक उधार लेते हैं। और 700 घटा एक क्या होगा? ठीक, ये 699 है। इस तरह 700 रह जाएगा 699। ये सारा काट देते हैं। अब फिर से संख्याओं की जाँच करें। 12 पाँच से बड़ा है, 9 पाँच से बड़ा है, 9 एक से बड़ा है, 6 के नीचे कुछ नहीं है और 3 के नीचे कुछ नहीं है। अब हम घटाने के लिए तैयार हैं। 12 घटा पाँच है सात, नौ घटा पाँच है चार, नौ घटा एक है आठ, छह घटा कुछ नहीं है छह, तीन घटा कुछ नहीं है तीन। तो उत्तर हुआ छत्तीस हजार आठ सौ सैंतालीस। हमारे पास एक और सवाल का समय है। तो मान लो तीन हजार दो सौ एक में से पाँच सौ दो घटाना है। फिर से वही अभ्यास, एक दो से छोटा है इसलिए उधार लेना होगा। इसे ग्यारह में बदलते हैं, लेकिन शून्य से उधार नहीं ले सकते, इसलिए हमें पूरे बीस से उधार लेना होगा। अच्छा, तो बीस घटा एक क्या होगा? ठीक, ये उन्नीस हो जाता है। तो हम दोबारा जाँच करें। ग्यारह दो से बड़ा है, नौ शून्य से बड़ा है, ओ लेकिन एक पाँच से बड़ा नहीं है, तो फिर उधार लेना होगा। ये एक हो जाता है ग्यारह, हमने इस तीन से उधार लिया जो दो हो जाता है। ग्यारह दो से बड़ा है, नौ शून्य से बड़ा है, ग्यारह पाँच से बड़ा है, दो के नीचे कुछ नहीं है, हम घटाने के लिए तैयार हैं। ग्यारह घटा दो है नौ, नौ घटा शून्य है नौ, ग्यारह घटा पाँच है छः, दो घटा कुछ नहीं है दो, तो तीन हजार दो सौ एक घटा पाँच सौ दो बराबर है दो हजार छह सौ निन्यानवे। अब आप तैयार हैं तो स्तर चार की घटाने की समस्याओं को सुलझाने की कोशिश करें। ये पक्का करें कि ऊपर की सभी संख्याएँ नीचे वाली संख्याओं से बड़ी हो। जहाँ जरूरत हो वहाँ आपको उधार लेना है और तब आप अपने घटाने के सवालों को सामान्य सवालों की तरह हल कर सकते हैं। आशा है आपको मजा आएगा। फिर मिलते हैं।